संजुक्त रास्प ने 17 सतत विकास लक्षों की एतिहासिक योजना शुरू की है, जिस सस्टेनेबुल डेवलप्मेंट गोल यानि SDG कहा जाता है SDG का उद्देश्य है कि साल 2030 तक अधिक संपन, अधिक संतवादी और अधिक संदक्षित विश्यों की रचना की जा सके 17 विकास लक्ष और 179 उद्देश्य सतत विकास के लिए 2030 एजेंडे के अंग हैं इस एजेंडे को सिदंबर 2015 में संजुक्त रास्प सभा की शिखर बैटक में 193 सदस्य देशों ने अनुमोदित किया था यह एजेंडा पूरे विश्यों के साथ साथ भारत में 1 जनवरी 2016 से प्रभावी हुआ है इन लक्षों के निर्धारन में UN ने विभिन रास्तिय सरकारों और दुनिया भर के लाखों लोगों से विचार लिये पूरे विश्यों में एक राय होने के बाद UN ने अगले 15 वर्ष के लिए सतत्विकास के लक्षों को हासिल करने का वैश्विक मार्ग अपनाया है सतत्विकास लक्ष और उद्देश्य महतवपून छेत्रों में कारवाई प्रेरित करेंगे इसके तहद गरीबी, भुखमरी, शिक्षा, स्वास्त, लैगनिक समनता, जल एवं सवच्छता, उर्जा, आर्थिक वृध्धी, बुनियादी सुविधाएं, उद्योग एवं नवाचार, असमानताओं में कमी, सनवहनिय शहर, उप्योग एवं मुत्पादन, जलवायू क गरवाई, पारिस्तितिक पढणालिया, शांती ओम न्याय और भागिदारी पर बल दिया जाएगा। इसके समगर एजेंडा में केवल आर्थिक वृध्धी नहीं बलकि निश्पक्ष और अधिक समता मूलक समाज पर भी फोकस करना है। इस डीजी 2030 के लिए वैश्विक एजेंडे का मूल मंत्र सारोभावमित्ता का सिध्धान्त है, अर्थात कोई पीछे न छूटे। इस डीजी का मत है कि विकास समवेशी होना चाहिए और हाशिये पर जीते लोगों की भागिदारी होनी चाहिए। भारत सरकार सतत विकास लक्ष सहित 2030 के एजेंडा के प्रति ढृड़िता से समर्पित है। भारत का रास्तिय विकास लक्ष सबका साथ सबका विकास पर नितिकत पहल इस डीजी के अनुरूप है। निश्चिती भारत दुनिया भर में एस डीजी को हासिल करने में सफलता पुर्वक अग्रणी भूमी का निभाएगा।